कहानी की शुरवात होती है हुओ नाम के एक लड़के से जो एंडी नाम के मार्शल आट्स गुरू का बेटा था मगर हुओ को बचपन से ही अस्थमा था इसलिए एंडी ने हमेशा उसे ट्रेनिंग से दूर रखा लेकिन हुओ फिर भी छुप छुप के कुम्फू सीखने की कोशिश करता था हुओ का एक ही दोस्त था जिंसन जो हुओ का सारा स्कूल का काम करता था ताकि हुओ अच्छे से ट्रेनिंग कर सके एंडी एक काफी ताकतवर योधा था पर आज उसकी टकर जाओ से होने वाली थी हुओ को पूरा यकीन था कि उसके पिता ही जीतेंगे मुकाबले की शुरवात से ही एंडी जाओ पर भारी पढ़ने लगा और अंत में वो एक जोरदार वार से जाओ को मौत के घाट उतारने ही वाला था कि अचानक उसने खुद को रोक लिया उसके अच्छाई का फायदा उठा कर जाओ ने दोबारा वार करके एंडी को हरा दिया इस घटना से बेचारे हुओ का दिल ही तूट गया बाद में जाओ के बेटे ने हुओ को मुकाबले के लिए ललकारा हुओ भी राजी हो गया लेकिन वो तो कुछ ही पलों में हार गया तो उसने कसम खाई की टियान जिन शेहर का सबसे बहतरीन कुमफू योधा बनके दिखाएगा फिर वो जिनसन के साथ अपने पिता की लाइबरेरी में गया और वहां से मार्शल आर्ट्स की एक किताब चुरा ली फिर उसने दिन रात कड़ी मेहनत करके उस किताब से पढ़कर ट्रेनिंग की कुछ समय बाद उसने साओ के बेटे को फिर से ललकारा पर इस बार हुओ की बहतरीन तैयारी के सामने वो भी नहीं टिक पाया इस घटना के कई साल बाद हुओ अब मार्शल आर्ट्स का जबरदस्त योधा बन गया था उसके पिता की मौत हो गई थी और अब वो अपनी मा और छोटी बहन के साथ रहता था अब तक हुओ न जाने कितने योधाओं को बड़ी आसानी से हरा चुका था चारों और उसके चाहने वाले काफी बढ़ गए थे लेकिन इसी चक्कर में वो घमंडी होकर अपने पिता के उसूलों को भूल गया अब वो बस शराब भी के मस्ती मारता था और साथ ही उसके स्टूडेंट भी उसकी देखा देखी बहुत बिगड़ गए कई बार तो वो इतनी शराब पी लेता कि घर वापस लोटना ही भूल जाता धीरे धीरे उसका सारा पैसा खतम हो गया और वो कर्ज में डूपने लगा पर वो अब भी ऐसे ही बेफिकर घूम रहा था मानो कुछ हुआ ही ना हूँ एक शाम वो अपने दोस्त जिंसन के यहां गया जो काफी अमीर बिजनसमैन बन गया था और पासी में उसका एक रेस्टराँ भी था हमेशा की तरहां हुओ ने खूब शराब पी और अपने स्टूडेंट्स को भी मुफ्त का खाना के लाया तब जिंसन के नौकर ने उसे बताया कि हुओ ने पिछले एक साल से बिल नहीं भराये फिर रात को जिंसन ने हुओ को समझाया कि तुम्हारे चेले तुम्हारे साथ सिर्फ मुफ्त की शराब और खाने के लिए हैं पर हुओ को उसकी बाद ठीक नहीं लगी और वो गुसा होकर वहां से चला गया अगले दिन हुओ को अपना दुश्मन किन दिखा जसने अब तक अपने सभी ओपोनेंट्स को मात दी थी अचानक उन दोनों के बीच बहस छिड़ गई जिससे हुओ अंदर तक जल उठा बाद में उसने अपना गुसा अपने स्टूडेंट्स पर उतारा फिर राद को अचानक उसके एक स्टूडेंट को जखमी हालत में उसके सामने लाया गया पता चला कि उसकी ये हालत किन ने की थी हुओ को लगा कि किन ने उससे बदला लेने के लिए ऐसा किया और किन की इस हरकत से उसे बहुत गुसा आ रहा था उधर जिंसन के रेस्टरॉं में किन और उसका परिवार उसका जनम दिन मना रहे थे तभी अचानक हुओ अपने आदमियों के साथ वहां घुसाया और पास के एक टेबल पर शराब पीने लगा किन ने उसे आज रात के लिए दुश्मनी परे रखने को कहा क्योंकि वो लड़ना नहीं चाहता था लेकिन हुओ ने उसकी एक न सुनी जिंसन ने भी उसे रोकने की कोशिश की पर हुओ ने गुस्से में उससे भी अपनी बचपन की दोस्ती तोट डाली फिर उसने किन को मुकाबले के लिए ललकारा और कहा कि अगर वो नहीं लड़ा तो उसे हुओ के सामने ना करगरनी होगी उसकी ये बात सुनते ही किन को छोड़कर बाकी सब रेस्टरॉण से बाहर निकल गए फिर उन दोनों के बीच जबरतस लड़ाई हुई जिसमें दोनों एक दूसरे को बराबर की टकर दे रहे थे आखिरकार गुस्से में हुओ ने बेईमानी की और किन की चाती पर ऐसा जोरदार वार किया जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई बाद में जब हुओ अपने घर पहुँचा तो उसने देखा कि बिस्तर पर उसकी मा की लाश पड़ी थी असल में किन के चाहने वालों ने हुओ से बदला लेने के लिए ऐसा किया था हुओ पूरी तरह तोट गया और अचानक उसे याद आया कि उसकी बहन भी घर में ही थी वो दोड़कर कमरे में गया तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई क्योंकि वो भी लहू-लुहान पड़ी थी और उसके हाथ में चोटा सा तौफा था जो उसने हुओ के लिए तैयार किया था इससे हुओ को बहुत गहरा सदमा लगा जब वो बाहर आया तो लोगों ने उसे बताया कि जिस लड़के को किन ने पीटा था उसने किन की पतनी के साथ बद सुलुकी की थी किन ने उसे बेवजा नहीं अपनी पतनी की इज़त को बचाने के लिए पीटा ये सुनकर हुओ पच्चतावे और दुख से भर गया और उसे जिंदा रहने का कोई मकसद दिखाई नहीं दिया आखरकार वो एक कश्टी में बैठ कर कहीं दूर निकल गया उसके अंदर जीने की तमना बिल्कुल नहीं बची थी और शायद वो मर भी जाता लेकिन कुछ ही समय में नदी किनारे रहने वाले लोगों ने उसकी जान बचा ली उन्होंने उसकी खूब देखवाल की मगर जब हुओ को होश आया तो वो सदमे में चला गया और उसने किसी से बात नहीं की तब मून नाम की एक अंधी लड़की ने उसकी देखवाल की और उसकी दादी ने कहा कि हुओ जल्द ही ठीक हो जाएगा फिर एक दिन मून ने हुओ के बाल चुए जो काफी लंबे हो गए थे वो उसे बिस्तर से उठा कर नदी में ले आई और उसके बाल काटने में मदद की उस दिन से हुओ इस कबीले का हिस्सा बन गया वो उन्हें खाना बनाने, खेती करने और घर के कामों में मदद करता धीरे धीरे एक साल बीद गया और मून और हुओ एक दूसरे से प्यार करने लगे फिर एक दिन उनके कबीले का एक पच्चा दूसरे कबीले की गाएं चुराता पकड़ा गया मून और उसकी दादी ने दुश्मन कबीले के सरदार से माफी भी मांगी मगर उनके उसूलों के हिसाब से जो भी ऐसी गलती करेगा उसे एक अगर बत्ती के जलने तक पीटा जाता था तब हुओ सामने आया और कहा कि इस बच्चे के बदले वो मार खाने के लिए तैयार है लेकिन बड़ों के लिए गलती की सजा अलग थी इसलिए अब हुओ को कबिले के सर्थार से मुकाबला करना होगा वैसे तो उसे हराना हुओ के बाएं हाथ का खेल था मगर वो अपनी काबिलियत से किसी को नुकसान नहीं पहुचाना चाहता था पहले तो वो पिटता रहा पर जब दादी ने उसे अपनी इफाज़त करने का होंसला दिया तो वो उट खड़ा हुआ आखरकार अगर बत्ती बुझ गई पर उसका विरोधी उसे हाथ तक नहीं लगा पाया अंत में उसने हार स्विकार की और हुओ की खूब वावाही हुई अगले दिन हुओ, मून और कुछ बच्चे खेत में बैठे थे और अचानक से बच्चे कहने लगे कि वो हुओ से कुमफु सीखना चाते हैं मगर हुओ ने ऐसा करने से साफ इंकार कर दिया क्योंकि वो इस गाओं की शान्ती को भंग नहीं करना चाता था फिर एक दिन मून अपने माबाप की कबर पर गई तो हुओ को भी अपने माबाप और बेहन की आद आई जिन्हें उसने कभी मुड़कर भी नहीं देखा था अब उसकी मानसिक खालट ठीक थी इसलिए उसने अपने शहर वापस जाकर उनकी कबर पर श्रधांजली देने का फैसला किया जब उसने मून को ये बात बताई तो उसने तो बहुत खुश होकर कहा कि हाँ तुमें जरूर जाना चाहिए हुओ ने उससे वादा किया कि वो जल्द से जल लोटेगा इसके बाद हुओ अपने शहर टियान जिन पहुँचा जो पहले से काफी बदल चुका था राजा के मरने के बाद से कई देशों ने चाइना पर हमला करके कई हिस्सों पर कबजा कर लिया था खैर हुओ सबसे पहले अपने घर गया जो एकदम खंडर बन चुका था उनके पुराने नौकर लाइफो ने उसका स्वागत किया उसने घर की इफाज़त करने की पूरी कोशिश की मगर हुओ के जाने के बाद कई लोगों ने पैसों के चकर में घर को तैस नैस कर दिया आखरकार हुओ अपने पिता की कबर पर पहुँचा और उनसे माफी मांगी अब उसे समझ आ गया था कि इतने साल पहले उसके पिता ने अपने विरोधी की जान क्यों नहीं ली इसके बाद वो किन के घर गया और उसकी तस्वीर के आगे बड़ी इज़त से सर जुकाया बाद में जब वो चाइना घूम रहा था तो उसने देखा कि हरकुलीस नाम के एक पहलवान ने चाइनीज लोगों को मुकाबले के लिए बुकारा था और अपनी सारी गलतियों के लिए उससे माफी मांगी जब जिंसन को पता चला कि उसे पैसे क्यों चाहिए तो वो तुरंथ ही राजी हो गया आखिरकार मुकाबले का दिन आया जिसमें हरकुलीस और हुओ आमने सामने थे सब को लगा था कि हुओ इस हटे-कटे हरकुलीस के सामने कहा टिक पाएगा मुकाबले से पहले हुओ ने दस्तखत किये कि वो इस मैच को पूरी इज़त और कानूनों के हिसाब से लड़ेगा जल्द ही मैच शुरू हुआ और हुओ हरकुलीस पर भारी पढ़ने लगा अचानक हरकुलीस रिंग के साथ लगी कीलों से टकराने वाला था कि हुओ ने उसकी जान बचा ली एक अच्छा मार्शल आर्टिस्ट होने के नाते हरकुलीस ने अपनी हार खुद ही स्विकार कर ली तो अपना हुओ जीत गया जल्द ही हुओ बहुत मशूर हो गया और उसे शांगाई बुलाया गया वहाँ जिंसन ने उसके साथ एक अकैडमी खोलने का सोचा जिसमें बच्चों को कुम्फू सिखाया जाएगा इस तरहां उनके देशवासी फिरंगियों के खिलाफ एक जुट हो सकेंगे उधर फिरंगी ऑफिसर्स हुओ की बढ़ती मशूरी को देख कर जल रहे थे उन्हें डर था कि चाइनीज लोग फिरंगियों के खिलाफ न हो जाएं इसलिए उन्होंने हुओ को हराने की तरकीब लगाई उन्होंने एक ही दिन में हुओ के चार मुकाबले रखे ताकि वो हार जाए जब हुओ को इसकी खबर मिली तो वो समझ गया कि ये उसे हराने की एक साज़िश है लेकिन फिर भी वो उन मुकाबलों को लड़ने के लिए तयार हो गया मुकाबले से एक दिन पहले वो अपने विरोधी तनाका से मिला जो जापानी चैंपियन था जल्द ही वो दोनों अच्छे दोस्त बन गए क्योंकि तनाका भी हुओ की तरहां एक सच्चा और इमानदार योद्धा था आखिरकार मुकाबले के दिन हुओ का सामना दुनिया भर के तीन सबसे जादा ताकतवर खिलाडियों से हुआ लेकिन कोई भी उसके सामने दो मिनट से जादा नहीं टिक सका आखिर में अब उसे तनाका से लड़ना था तनाका जानता था कि ये सही नहीं है इसलिए उसने मुकाबला किसी और दिन करने को कहा लेकिन हुओ नहीं माना और आखिरकार उनका मैच शुरू हो गया जल्द ही पहला राउंड ड्रॉ हो गया अगले राउंड से पहले हुओ ने चाए पी मगर वो नहीं जानता था कि फिरंगी आफिसर्स ने इसमें जहर मिला दिया था क्योंकि वो किसी भी हद तक गिर कर उसे हराना चाते थे फिर जैसे ही मैच शुरू हुआ तो हुओ को खून की उल्टिया होने लगी हुओ की हालत देखकर तनाका ने उसे मुकाबला रोकने को कहा मगर जब हुओ को एसास हुआ कि उसे जहर दिया गया है तो वो समझ गया कि वो जिन्दा नहीं रह पाएगा इसी लिए उसने मैच जारी रखने को कहा आखरकार हुओ हारने ही वाला था कि उसने तनाकी की छाती पर वही जबरदस्त वार किया जिससे किन की मौत हुई थी पर इस बार उसने पहले ही खुद को रोक लिया क्योंकि अब वो अपनी गलती से सीख चुका था उसी वक्त अचानक से वो जमीन पर गिर गया आखरकार तनाका और हीओ को विजेता घोशित किया गया हीओ ने जान बुझ कर खुद को वार करने से रोका था कुछी पलों में हीओ तनाका की बाहों में गिर कर भगवान को प्यारा हो गया अंत में हम देखते हैं कि हीओ की आत्मा मून के घर के बाहर खेत में पहुँची अचानक मून दोड़ कर उसके पास आई क्योंकि वो अंधी होने के बावजूद भी उसे महसूस कर सकती थी अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना चानल को सबस्क्राइब कर देना मिलते हैं अगली वीडियो में